Namskar dosto, main mandeep sharma आपका Tech में स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आप किसी के पास Telegram पर नॉर्मल ही ऐसे ही अपना फ़ोटो भेजते हैं तो उस फ़ोटो को वह बंदा डाउनलोड भी कर सकता है, उसका स्क्रीनशॉट ले सकता है, यानी कहने का मतलब है कि उसको सेव करके रख सकता है जब तक आप उसको अनसेंड ना करें, जब तक आप उसको अपनी तरफ से और उसकी तरफ से डिलीट ना करें। लेकिन दोस्तों, यदि आप ऐसा चाहते हैं कि आप किसी के पास Telegram पर अपना फ़ोटो भेजना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वह फ़ोटो कुछ सेकंड बाद अपने आप ही उसके पास से डिलीट हो जाए और साथ ही साथ वह उस फोटो का ना ही स्क्रीनशॉट ले पाए और ना ही उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर पाए, यानी स्क्रीन वीडियो रिकॉर्ड कर पाए, तो दोस्तों यदि आप ऐसा करना चाहते हैं और नहीं जानते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप कैसे ऐसा कर सकते हैं इसके बारे में जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले Subscribe बटन पर क्लिक करके Subscribe जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास।
तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि कैसे आप Telegram पर किसी के पास भी अपना कोई फ़ोटो सेल्फ डिस्ट्रक्ट टाइमर लगाकर भेज सकते हैं। यानी दोस्तों सेल्फ डिस्ट्रक्ट टाइमर का मतलब है कि यदि आप किसी के पास अपना कोई फ़ोटो भेजते हैं, उस पर कुछ सेकंड लगा करके, टाइम लगा करके, तो उतनी सेकंड बाद जितना टाइम आप उस फ़ोटो पर लगाते हैं वह उसके पास से डिलीट हो जाता है और साथ ही साथ वह उस फोटो का ना ही स्क्रीनशॉट ले पाएगा और ना ही स्क्रीन वीडियो बना पाएगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको आ जाना है सिंपली अपने Telegram पर। Telegram पर आने के बाद यहाँ पर ये देखिए, जिस किसी के पास भी आप सेल्फ डिस्ट्रक्ट टाइमर लगा करके फ़ोटो भेजना चाहते हैं उसकी चैट में आपको आ जाना है और यहाँ पर ये देखिए आपको अटैच के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आप जिस भी प्रकार का यहाँ पर फ़ोटो भेजना चाहते हैं उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है टाइमर का, ये देखिए चेन मिलता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये देखिए जितनी सेकंड का टाइमर यहाँ पर आप लगाना चाहते हैं उतनी सेकंड का लगा करके डन पर क्लिक कर देना है और सिंपल ही आपको इसको सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद दोस्तों जैसे ही वह इस फोटो को ओपन करेगा तो ओपन करने के बाद जो टाइम आपने लगाया है दो सेकंड का, जैसे ही वो ओपन करेगा तो वह यह फ़ोटो जो है वो सिर्फ और सिर्फ दो सेकंड ही उसको दिखाई देगा और दो सेकंड के बाद अपने आप ही यहाँ से वह फ़ोटो डिलीट हो जाएगा। ये देखिए जैसे मैं यहाँ पर भेजता हूँ किसी के पास, यहाँ पर ये देखिए इसके पास मैं दोबारा से भेजता हूँ, सेल्फ डिस्ट्रक्ट टाइमर लगा करके फ़ोटो भेजता हूँ।
ये देखिए जैसे मैंने यहाँ पर भेजा तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर इस बंदे ने इस फोटो को ओपन कर लिया है और ओपन करते ही ये देखिए एक सेकंड बाद ये फ़ोटो अपने आप ही यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से यदि आप भी किसी के पास फ़ोटो भेजना चाहते हैं सेल्फ डिस्ट्रक्ट टाइमर लगा करके, तो आप इस तरह से भेज सकते हैं।
तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।